योई गाइज वेलकम बेक टो रोवर इनके ब्लोग इस ब्लोग में आपका स्वागत है आर आज मैं बताऊंगा आपको हंटर 350 लेने के बाद एक साल के बाद मुझे क्या-क्या दिक्कत आई है और अभी तक क्या-क्या दिक्कत नहीं आई है और आपको यह बाइक लेनी चाहि है तो इसका पूरा अभी तक एक साल हो चुका है इस बाइक का तो एक साल में क्या-क्या दिक्कत आई हमें आपको बताने जा रहा हूं वीडियो एन तक जरूर देखना वीडियो अच्छे लेगे तब प्ली चैनल को सब्सक्राइब करना और यह हैंटर 350 मैंने फ्रॉंट ल यह दोनों तो ज्यादा कुछ एक साल में स्क्रेच बेकरान यह आया है पर इसक्रेच कहा आया हमें दिखा देता हूं सबसे पहली बात तो यह देख सकते हैं चपल किसी ने रख दिया था यह पर तो यह मेल्ट हो गए यहां पर बेड़ गया तो यह स्क्रेच है और एक दिन बाइक भी गिर गई थी यह देख सकते है हैं यहां पर बेड़ी स्क्रेच आपको दिख रहा होगा बस इतना ही स्क्रेच है एक साल में बाकी दिक्कत अभी तक नहीं आई है तो बाईग जैसी नहीं थी अभी भी नहीं है तो मैंने इसको बहुत ज्जादा चला लिया एक सा सबसे एक साल पे बहुत सारे बंदे बाइक बस city बगरा में चलाते हैं तो इत्ना kilometers नहीं होते तो मिलेख सकते हैं ignition on कर दक लिये थे 14 2022 km हो चुका है मेरा एक साल में और टाइम देख सकते है 3-31 वी तही ए अभी में वीडियो बना रहा हूँ तो उसे सबसे सही है हाला कि एक साल में आपको बस सबसे पहली दिक्कत आएगी यह जो चेन आपको दिख रहा है चेन अगर अब समधिसे समधिस अब नहीं करते हो चेन बगरा क्लीन नहीं करते तो मेरा तो काफी साउंड आ आपको चेन की दिक्कत जरूर आएगी तो अब लूब बगरा करते रहे हाला कि अभी मैंने लूब नहीं किया तो अभी में चला कर आया लगब 20 किलोमेटर तो 20 किलोमेटर में मुझे बहुत नोइज आया है चेन से अभी लूब कर दूंगा थोड़ी दिर बाद तो नोइज कर आया है इसका लगभग पर गया 270 रूपीज मतलब पीछे वाला 250 रूपीज पढ़ा है तो आगे का जो है यह बाइवर वाला डिस्पेट चेंज किया ना इसका भी आपका लगभग अपका पढ़ गया है 270 तो 270 और 250 लगभग 520 रूपय तो 520 रूपय हमें आपका दो डि ठीक है तो हाला कि बाकी यह देखिए यहां पर भी इसक्रेच है इसक्रेच की वज़ा है कि यह भी गिड़ा था बाइक यह इस प्रेच अपको दिक्राना इसाया तो गई अगर आप हंटर लेते हो तूज़ा तूज़ा टूज़ान ट्वेंटी-फॉर के लिए मालब लोंग राइट भी किया तावंग गया हूँ दो बार और तावंग में घाले आ गया हो एक बार उतना तो दिक्कत नहीं आए अभी तक और इसका लाइट का जो ब्राइट है वह भी बहुत ज्यादा ब्राइट है बाकी बाइकों से तो आप अराम से जा सकते हो कई पर भी ल सब रख लीजिए और इतने दिन में आपको माइलेज बगर क्या देता है अगर आप फोर्ट सर्विसिंग करा लेता हो मैंने अभी तक मुलाब थर्ड सर्विसिंग करवाया है अगर मैं एक्सपी 95 फ्यूल डालता हूं तो आपको लगबग 43-45 तक माइलेज देता है मतला प मालेज देगा 39 तक देगा और अगर रस्ता टेरा बगरा है तो 38 पक का देगा अगर अपका थर्ड सर्विसिंग हो गया इसके बाद जो मैं चोथी सर्विसिंग करवाऊंगा चोथी सर्विसिंग में शायद और बढ़ जाएगा एक एक किलिमिटर उसके सब से तो हलाकि है आदमें भी नहीं है तो कहने का मतलब यही है चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए तो यही है तो मिलते अगले वीडियो पर बाई बाई गाईज